हेलो एब्रीवन यह मेरा थर्ड वीडियो है रेल नेसिस में हम लोगोंने पिछली वीडियो में नमबर सिस्टम के बारे में पढ़ा था और साथ ही साथ ओडर्ट फिल्च के बारे में भी जाना था आज की इस वीडियो में हम लोग Archimedian property of rational number के बारे में जानेंगे तो सुरू करते हैं तो सबसे पहले देखते हैं आखिर यह property है क्या Let A and B belong to Q plus मतलब की A और B कोई दो positive rational number है such that B is greater than A Then there exists N from Z plus मतलब की तब कोई एक ACN positive integer मिलेगी such that N into A is greater than B यहाँ पे A जो थी वो छोटी थी B से लेकिन हम लोगों को एक ACN positive integer मिलेगी जिससे की अगर हम लोग A को multiply करें like N into A वो B से बड़ी बन जाएगी तो यह Archimedian property of rational number है इस property को हम लोग एक motivation की तरह से भी ले सकते हैं like मा लेज़े कि A आपकी current situation है और B आपका goal है आप लोगों को लगता है कि आपका goal काफी बड़ा है और आप उसे achieve नहीं कर सकते हैं यहाँ पर B is greater than A है लेकिन अगर आप positive approach रखे और साथी साथ smart work करें यहाँ पर हम लोग N को positive approach और smart work की तरह ले सकते हैं तब जो आपकी current situation है A into A आप लोग current situation में smart work और positive approach रखे तो आप अपने goal से भी काफी अधिक achieve कर सकते हैं यहाँ पर N into A is greater than B भी आपका goal था तो आप अपने goal से भी काफी अधिक achieve कर सकते हैं इस property को आप motivation की तरह से भी ले सकते हैं तो आप अब हम लोग prove करने जा रहे हैं इस property को इस property को हम लोग contradiction method की द्वारा prove करेंगे तो यहाँ पे let A and B are two positive ratio numbers such that B is greater than A यह तो हम लोगों को दिया गया है तब हम लोगों को prove करना है कि there exists N from Z plus मतलब कि एक positive integer exist होगी such that N into A is greater than B लेकिन हम लोग यहाँ पे assume करते हैं कि for all N from Z plus N into A is smaller than B मतलब कि हर एक N के लिए अगर हम लोग A से multiply करते हैं N को तब यह छोटी ही रहेगी B से यह हम लोगोंने assume किया है अगर हम लोग contradiction सोग कर देते हैं तो हमारी property proof हो जाएगी अगर N into A is less than B है तो इसे N is less than B upon A भी ले सकते हैं हम लोगोंने दोनों तरफ A से divide किया हुआ है और इसे equation 1 का नाम दे जते हैं यह for all N के लिए true है by our assumption लेकिन अगर हम लोग N को इस तरह से put करते हैं N is equal to 2 into greatest integer function of B upon A अगर इस N को यहाँ पे put करते हैं तो हम लोग देखतें कि आखिर हमें क्या मिलती है तो N के जगह में यह put करते हैं 2 into greatest integer function of B upon A यह जो integer है वो हमेशा B upon A से बड़ी होगी यह दिखाता है कि यह एक contradiction है यह कर सकते हैं कि हमारी जो assumption थी वो wrong थी तो कोई न कोई एक N मिलेगी positive integer जिससे कि अगर A को multiply करे तो B से बड़ी बन जाएगी अब हम लोग इसे एक example के द्वारा भी समझ सकते हैं जो कि counter example कराती है क्योंकि हम लोग इस example से हमारे assumption को discard करते हैं इसे एक counter example कहा जाता है यहाँ पर हम लोगों ने B को 3 upon 4 लिया वा है और A को 1 upon 2 दोनों ही नमबर पॉजिटिव डेशन नमबर है यहाँ पर B जो है वो A से बड़ा है 3 upon 4 is greater than 1 upon 2 so by our assumption हम लोगे ने resume किया था कि for all N, N A is less than B from here so from equation 1 N is less than B upon A यह हमारी assumption थी लेकिन यदि हम लोग N का value यह put करते हैं 2 into greatest integer function of B by A तब हम लोगों ने देखा था कि यह B by A से बड़ी हो जाएगे तो हम लोग चेक करते हैं क्या इस example के लिए भी यह true होगी so 2 into greatest integer function of B upon A is equal to 2 into यहाँ पे B का value पूट करते 3 by 4 और A का value 1 by 2 so यह बन जाएगी 2 into greatest integer function of 3 by 2 and which is equal to 1.5 और greatest integer function of 1.5 जो होगी वो 1 की इवकल होगी so 2 into 1 which is equal to 2 अब N का value जो यह है हमें मिलती है 2 और B by A जो है वो 3 by 2 1.5 है so 2 is greater than 1.5 but हमारे assumption के अनुसार N हमें साथ B by A से छोटी होने चीए for all N लेकिन हम लोगों को एक N ऐसा मिलती है जिससे कि यह बड़ी हो जाएगी B by A से so यह contradiction है so हम लोग कर सकते हैं कि जो हमारी assumption थी वो wrong है by this counter example so हम लोग कर सकते हैं कि कोई ना कोई एक N मिलेगी जिससे कि अगर A को multiply करेंगे वो B से बड़ी बन जाएगी so this property is proved so I hope आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगे अगर पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें so that's it for today thank you for watching